सब्सक्राइब करिए Today Support Tips channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट बिजनेस और टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Namskar dosto, मैं कुलवंत और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Today Support Tips पे। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि jawahar Navodaya vidyalaya के अंदर आप Admission कैसे ले सकते हैं, इसके लिए किन किन चीज़ों की जरूरत होती है। आज इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी देने जा रहे हैं, तो लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी अच्छे से समझ में आ जाए, जिसके बाद क्या है कि अपने करियर का चुनाव आप अच्छे से कर पाएँ। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं jawahar Navodaya vidyalaya के अंदर आप Admission कैसे ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इसके अंदर है ना Admission लेना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या है कि सबसे पहले सिलेक्शन टेस्ट देना पड़ता है। और दोस्तों, इसके साथ साथ बताना चाहूँगा कि देश के अंदर जितने भी जो है नवोदय विद्यालय, यानी कि दोस्तों जहाँ जहाँ नवोदय विद्यालय, उनकी तरफ से क्या है कि ये सिलेक्शन टेस्ट जो है जो आयोजित किया जाता है। और जैसे ही ये सिलेक्शन टेस्ट जो है कंप्लीट होता है, उसके बाद क्या है कि मेरिट लिस्ट निकाली जाती है, जिस कैंडिडेट का नाम उसमें होता है तो दोस्तों उसको वो Admission दे दिया जाता है इस विद्यालय के अंदर। वहीं दोस्तों इसके लिए क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो दोस्तों अगर आप इसके अंदर सिक्स्थ के अंदर जो है Admission लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास जो है फिफ्थ क्लास जो है फिफ्थ क्लास पास होना जरूरी है। और इसके साथ साथ दोस्तों उस ज़िले के अंदर जहाँ से आपने फिफ्थ क्लास किया उसी ज़िले के अंदर अगर कोई नवोदय विद्यालय चल रहा है तो दोस्तों वहाँ पे आप Admission जो है ले सकते हैं और वहाँ पे क्या है कि सिलेक्शन टेस्ट जो होता है वो दे सकते हैं। वहीं दोस्तों एज की अगर बात करें तो दोस्तों इसके अंदर क्या है कि सिक्स क्लास के अंदर Admission के लिए है ना, इसके लिए स्टूडेंट की जो एज है वो नाइन्थ से थर्टीन यानी कि दोस्तों नौ से तेरह वर्ष के बीच में है ना होनी ज़रूरी है। वहीं दोस्तों अगर बात करें कि दोस्तों अगर आप नाइन्थ के अंदर Admission लेना चाहते हैं तो दोस्तों उसी के अंदर है ना, उसी ज़िले के अंदर जहाँ पे क्या है कि नवोदय विद्यालय चल रहा है तो दोस्तों वहाँ से सरकारी school से आपका एट्थ पास होना ज़रूरी होता है। और वहीं दोस्तों एज की अगर बात करें तेरह से लेकर सोलह वर्ष के बीच होनी ज़रूरी है। और वहीं दोस्तों इलेवंथ के अंदर, इसके अंदर इलेवंथ के अंदर आप Admission लेना चाहते हैं तो इसके लिए क्या है कि टेंथ क्लास आपका पास होना जरूरी है। उसी ज़िले के अंदर जहाँ पे क्या है कि नवोदय विद्यालय चल रहा है वहाँ पे आप सिलेक्शन टेस्ट दे सकते हैं। और इसके लिए जो एज है चौदह से लेकर अठारह वर्ष रखी गई है, इसके बीच में होनी ज़रूरी है। तो इस तरह से ना आप है ना Admission ले सकते हैं, यानी कि दोस्तों सिक्स्थ, नाइन्थ और इलेवंथ के अंदर है ना आप Admission इसके अंदर ले सकते हैं। बस इसके लिए आपको एक छोटा सा सिलेक्शन टेस्ट होता है वो आपको पास करना होता है, जिसके बाद क्या है कि आपको Admission आसानी से मिल जाता है। और वहीं दोस्तों बात करें कि दोस्तों इसका एडमिट कार्ड, यानी कि दोस्तों आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है, लेकिन दोस्तों इसका एडमिट कार्ड के लिए आपको क्या है कि नवोदय की जो वेबसाइट है तो उस पर जाकर आप क्या है कि एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि इसके लिए सिलेक्शन टेस्ट कब होगा तो दोस्तों इसी साइट के ऊपर आपको पूरी जानकारी इसकी मिल जाती है। इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो Navodaya dot G O V dot I N है, उस पर जाकर क्या है कि आप सारी जानकारी भी चेक कर सकते हो और एडमिट कार्ड से लेकर आप फॉर्म फिलअप तक पूरी जानकारी वहाँ से आपको मिल जाती है और वहीं पे आप पूरा समाधान आपको मिल जाता है।
वहीं दोस्तों अगर बात करें नवोदय विद्यालय की, तो दोस्तों इसके बारे में अगर बात करें तो दोस्तों इसके अंदर क्या है कि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चे होते हैं, उनको क्या है कि फ्री में है ना एजुकेशन दी जाती है। और इसके साथ साथ क्या है कि सरकारी जो भी सुविधाएं होती हैं, जैसे कि खाना पीना, रहना, दैनिक जीवन में जो भी उनके लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो सारी उनको उपलब्ध कराई जाती है। और आगे बढ़ने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है बच्चों को, वो उनको मुहैया करवाई जाती है। और इन नवोदय विद्यालय की है ना Study काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और इनमें से निकले जो भी स्टूडेंट्स होते हैं, जो भी कैंडिडेट होते हैं, वो क्या है कि ज़्यादातर उच्च स्तर पे कार्यरत होते हैं, यानी कि दोस्तों वो अपना करियर जो है अच्छा खासा बना लेते हैं। जो भी गरीब, जो भी स्टूडेंट्स होते हैं, यानी कि दोस्तों उनके लिए ना ये सुनहरा मौका होता है कि वो Admission जो है इसके अंदर ले सकते हैं। एक सिलेक्शन टेस्ट होता है, उसके बाद क्या है कि वो आराम से सिक्स्थ, नाइन्थ, इलेवेंथ के बाद है ना इसके अंदर Admission लेकर अपना करियर जो है आगे बढ़ा सकते हैं और अपनी Study पूरी कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हो सके तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके सामने ऐसी वीडियो लेकर आते रहते हैं। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।